नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं pant की कटिंग और इसमें मैं आपको बारीकी से बताऊंगा क्या-क्या चीज़ें आपको होती हैं आसानी से जिससे आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप नाप देख ही सकते हैं कि अड़तीस लंबाई है, छत्तीस कमर है, चालीस हिप है, चौबीस मोरी है, वो चौबीस रान है, थाई और सोलह जो है वो मोरी है। चलिए इसको काटते हैं और फिर बताते हैं आपको किस तरीके से आपको इसको रखना है मेजरमेंट को। तो दोस्तों काटने से पहले एक चीज़ का और ध्यान रखें कि बहुत लोगों को ये नहीं मालूम होता है कि ये जो किनारे, जैसे कि इसमें pant में कभी कभार उल्टा सीधा होता है लेकिन वो दिखता नहीं है खूब साफ। तो ऐसे में आपको क्या करना है, हमेशा ही जो लिखा हुआ सीधा होता है वो अंदर साइड हम रखें ताकि हमारे लिखा हुआ है जो वो सीधी तरफ ही, क्योंकि लिखा हुआ होता है वो सीधी तरफ ही होता है। तो ऐसे में आपको लिखा हुआ ऊपर रखना है, यानी कि सीधा तरफ रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो उल्टी लिखावट है तो उसको मैंने ऊपर रखा है, इस पर हम निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से हमेशा ही काटना है। अब हमें सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैंने दो तरीके का फंटियाँ ली हैं, एक ज़्यादा राउंड वाली है, एक सीधी वाली है। तो ऐसे ही आपको भी यूज करना है दोनों फंटियाँ। अब हम यहाँ पर सीधा निशान लगा लेते हैं। सबसे पहले सीधा निशान इसलिए लगाते हैं ताकि जो है कपड़े को हम सीधा कर सकें। तो देखिए यहाँ पर ज़्यादा तिरछा है तो यहाँ पर हम इतना सीधा कर लेते हैं। सिंगल पट्टी थी। अब देखिए यहाँ पर जो है अड़तीस लंबाई है, तो हमें क्या करना है, हमें एक इंच जो है बाहर निकाल के अड़तीस लंबाई हम रख देते हैं। बाकी हम तीन इंच जो है मोरी के अंदर फोल्ड के लिए रखेंगे, क्योंकि जो है इसमें तुरपाई होगी और हमने जो है तीन इंच रख दिए ताकि कभी भी लंबाई बढ़े तो अच्छी खासी निकल आए कपड़ा। तो ये हो गया। अब हम घुटने की नाप रखेंगे। तो अड़तीस लंबाई है, एक इंच ये है, तो घुटने की नाप हमें बीचों बीच में रखनी है। तो उन्नीस, अड़तीस के आधे हुए हैं उन्नीस, तो उन्नीस यहाँ पर रख दिए। अब देखिए यहाँ पर जो है, अब लटक की बात करें तो ये चीज़, तो इसकी चौथाई हम लंबाई के रखेंगे तो यहाँ पर कितने हुए हैं, नौ चौक छत्तीस, यानी कि साढ़े नौ हुए हैं। तो साढ़े नौ अगर हम रखेंगे तो यहाँ पर जो है चालीस हिप है और छत्तीस कमर है, तो साढ़े नौ में क्या होगा, ये टाइट हो जाएगी pant की लटक जो है वो। अब क्योंकि ज़्यादा टाइट फिटिंग में भी नहीं है, लूज है pant थोड़ी सी, तो ये जो है वो टाइट हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, साढ़े नौ ये हो गए, हमें कमर छत्तीस कमर है तो इसके तिहाई रखना है, तो बारह ये हो गए, बारह दूनी चौदह, बारह तीन छत्तीस, बारह और जो है नौ, बारह नौ हुए हैं, हुए हैं इक्कीस, इक्कीस यानी कि साढ़े इक्कीस, तो साढ़े इक्कीस के आधे हुए हैं पौने ग्यारह। तो यहाँ पर पौने ग्यारह हम नहीं रखेंगे, थोड़ा सा कम करेंगे यहाँ पर, तो साढ़े दस यहाँ पर रख देते हैं, एक इंच ऊपर निकाल के। तो ये हमारी लटक का निशान हो गया सीधा सा।
तो अब हम जो है इस तरीके से इसको सीधा काट लेते हैं। इसी तरीके से आपको निशान लगा लेना है, अगर आपका लटक का हिसाब ना बन रहा हो तो। तो यहाँ पर ये चीज़ हो गई। अब हम सीधी सीधी लाइनें फटाफट खींच लेते हैं। अब हम यहाँ से ये देखिए इतना निशान लगाया हमने, यहाँ से हम अपनी थाई यानी कि जो है रान जो है वो रखेंगे। चौबीस रान है तो बारह यहाँ पर रख देते हैं। तो यहाँ पर कहीं पर भी जो है हमको दबाव नहीं छोड़ना है, बस फिक्स पल्ला ये सामने का कटता है, दबाव जो है वो बैक में कटता है। तो यहाँ पर ये बारह हमने छोड़ दिया और इसमें हम डेढ़ इंच की और इसमें कम करेंगे, डेढ़ इंच कम करेंगे गुलाई के लिए। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो है इसको हम हल्का सा क्रॉस में रखेंगे। जैसा कि यहाँ पर देखिए कि ये कितना बचा, साढ़े दस, तो हमें जो है यहाँ पर सवा दस करना है। तो सवा दस पे इस तरीके से हम निशान लगा लेते हैं, गुलाई कर लेते हैं इस तरीके से। ये गुलाई हो गई। अब हमें क्या करना है, अब हम जो है इसकी कमर बनाएंगे। तो कमर जो है छत्तीस कमर है, नौ चौक छत्तीस, तो इसमें पौने इंच हम दबाव अटैच कर देंगे तो पौने दस ये हो गया। तो ये पौने दस होने के बाद अब यहाँ से हम जो है इसकी गुलाई करेंगे। यहाँ पर फंटी रखी निशान से और इस वाले निशान से ये हमने गोल में रख दिया। अब यहीं से हम जो है अपनी हिप भी नाप के देखेंगे। हिप चालीस है तो यहाँ पर सवा दस आ रही है, यानी कि सही है, ये सवा दस सही है। ये चीज़ हो गई। अब हमको क्या करना है, अब यहाँ से अब ये निशान है यहाँ पर हम सेंटर पे लगाएंगे तो बारह आ रहा है, तो यहाँ पर भी हमें बारह लगा लेना है। ये बारह निशान हो गया। अब इसके आधे लगा लेना है छः, ऐसे इधर साइड में ये बारह यानी कि छः और ये हो गया। इसके बाद हमको क्या करना है, मोहरी का निशान लगा लेना है। तो मोहरी सोलह है तो चार दूनी आठ दूनी सोलह, ये इस तरीके से हो गया। इस तरीके से ये चीज़ हो गई। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हम इसको यहाँ से मिलाएंगे, यहाँ से नहीं मिलाना, यहाँ से मिलाना है, क्योंकि घुटना भी बनाना होगा। घुटने की नाप नहीं ली, चाहे तो आप ले सकते हैं, उसके बाद भी रख सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक ये मिला दिया। अब हमें क्या करना है, फंटी हम इस तरीके से रखेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने फंटी रखी यहाँ पर, और जो है ये गुलाई में निशान दे दिया। अब इधर साइड भी, अब इतनी हमने फंटी निकाली थी इस तरीके से, ये ये चीज़ इतनी निकाली थी। अब हम इधर साइड में भी, वैसे हम इधर साइड में ये निकाल रहे हैं, लेकिन इधर वाले पल्ले को डबल कर देंगे तो बिल्कुल एक जैसा ही आएगा। तो इसके बाद हम जो है इस तरीके से यहाँ तक मिलाते हैं, ये जो ये जो निशान है यहाँ तक, तो इस तरीके से हम इसको लगा लेते हैं निशान को। अब इसके बाद हम गुलाई यहाँ पर और निशान देंगे, हल्का सा गोल कर लेंगे। अब हमें गोल वाली फंटी लगाना है यहाँ से, तो यहाँ से हम आधी लगाएंगे, यहाँ तक ही लगेगी इस फंटी। तो इस तरीके से हम गोल वाली फंटी लगा लेते हैं। चाहे तो बीच का आप निशान लगा लें, चाहे ना लगाएं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चाहे तो देखिए इस तरीके से आपको लगाना है, ये निशान लगा हुआ है तो सीधा निशान लगा लें, क्योंकि छः छः हमने नाप लिया था तो उसकी ज़रूरत नहीं होती है वैसे। इस तरीके से। अब हमें क्या करना, पौन इंच हम जो है यहाँ पर डाउन कर देंगे सामने को, और ये ये जो हल्की गोल वाली फंटी है यहाँ पर हल्का सा राउंड देंगे। अब ढाई इंच यहाँ पर हम छोड़ेंगे क्रॉस, साढ़े सात इंच इसकी लंबाई, डेढ़ इंच ये हो गया यहाँ पर टाँकी इसकी, और यहाँ पर हम क्रॉस कर देंगे। ये बन गया। अब हम छत्तीस हमारी कमर है तो हमने लिख दी यहाँ पर, तो ये निशान लग गए हैं। अब हम नाप के देखते हैं एक बार। मोरी जो है वो सोलह है, घुटना जो है घुटना उन्नीस है, और रान जो है वो है। अब हम इसको काटते हैं। जो निशान है उसी पर काट देना है।
अब देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमने रखा है। अब हमें क्या करना है, इसको हम इस तरीके से बैठा लेंगे। तो दोस्तों अब जो है यहाँ पर से हम काटेंगे, ये जो निशान है यहाँ से देख सकते हैं, इसको हमने इस तरीके से काटा है और यहाँ तक जो है हम अपने अंदर वाले निशान तक चलेंगे। तो इस तरीके से हम लगा लेते हैं। अब जो है हम बाकी हम अपने ये जो पल्ला है इसके हिसाब से चलेंगे, दोनों तरफ एक जैसा चाहिए ना। तो ये कट गया। हम क्या करना, हम एक कुटका लगा लेते हैं यहाँ पर इस तरीके से, ये वाला। अब हम बैक काटते हैं। तो बैक के लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा कुछ करना नहीं है, भाई इसको पल्ले को घुमा देना है इस तरीके से, और ये जो बेल्ट का हिस्सा है हमें इसको निकाल लेना है। तो इसको हम सीधा रखेंगे, तिरछा नहीं होना चाहिए, आपका सीधा रहे। ये जो खड़ी धारी होती है बिल्कुल सीधी रहे। तो धारी से धारी आप चाहें तो इस तरीके से मिला सकते हैं, इस तरीके से खींच के देख ले। और इसको हम इधर थोड़ा सा बढ़ाते हैं। अगर तिरछा हो जाएगा तो बैक जो है हमारी ठीक से बैठेगी नहीं। अब देखिए सबसे पहले जो है हम इसके निशान लगा लेते हैं, ये सीधे सीधे। तो ये हो गया। तो ये हमने पौन इंच डाउन करा था, तो हम एक इंच का निशान लगा लेंगे यहाँ पे। तो एक इंच से सीधा इस तरीके से बिल्कुल काटेंगे। बाकी इधर साइड हम राउंड वाली फंटी लगाएंगे।
हल्के राउंड वाली इसमें लगाई थी तो हल्के राउंड वाली नीचे साइड में भी लगाना है। अब हमें जो है कमर के निशान लगाना है तो नौ चौक छत्तीस कमर है तो यहाँ पर जो है साढ़े नौ रखेंगे। उधर साइड में तो हमें मार्जिन चाहिए नहीं है अलग से तो साढ़े नौ यहाँ पर रख दिया, एक इंच डांट का निशान, तो ये हो गया। अब हमको क्या करना है, अब ये हम तीन इंच की यहाँ पर लगा देते हैं और एक बार यहाँ पर नाप भी लेते हैं हम कि देखिए आपकी क्लास में जो है अठारह दूनी छत्तीस आना चाहिए, ये इस तरीके से। इसके ऊपर मैं कभी वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा इससे क्या होता है ये क्रॉसिंग में, तो इसके ऊपर मैं बता दूंगा। अठारह दूनी छत्तीस है तो बिल्कुल ये ठीक है तीन इंच पे। अगर कम हो कर देते हम ढाई इंच पे तो ये थोड़ी सी टाइट हो जाती, पैंतीस रह जाती। तो यहाँ पर तीन इंच लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है बाकी हम अपना वैसे ही दो इंच का यहाँ पर, डेढ़ इंच का यहाँ पर, अब जो है हम राउंड बना लेंगे। ये गोल वाली फंटी यहाँ पर लगाएंगे। अब हमें क्या करना है, हम निशान लगा लेते हैं। अब यहाँ से ये निशान लगाया हमने, ये वाला हिस्सा है, ये वाला, इससे लगा के सीधी लाइन खींच लेते हैं। तो हमें बिल्कुल इस तरीके से राउंड नहीं देना है, हमें हल्का सा हाँ इस टाइप का देना है, ताकि जो है ज़्यादा गुलाई में नहीं देना है, वो फिर झोल आने लगेगी पीछे साइड में। बिल्कुल ऐसे सेम में देना है। तो ये सेम में इस तरीके से ही देते हैं। तो ये हो गया। अब हमें इसमें डांट का निशान लगा लेना। डांट का निशान जो है यहाँ से नहीं लगाना, यहाँ से हम इसका आधा रख देंगे। तो साढ़े नौ है तो यहाँ पर जो है सवा पाँच और जो है पौने चार डांट के निशान हो गया। यहाँ पर हल्का क्रॉस में करेंगे और ऐसे निशान लगा लेते हैं। हो गया डांट का निशान। बस अब हमें ऐसे ही काट देना है। अब चाहें तो इसमें आप दबाव छोड़ सकते हैं अलग से इतना, तो इससे फ़ायदा ये होगा कभी को ढीली होने को होगी तो आराम से ढीली हो जाएगी। और जब ज़्यादा फिटिंग में आप काटें तो पूरा दबाव दे दें, नीचे तक की छोड़ दें उसको। जो है कभी कभार ऐसा होता है पतली मोरी की होती है तो ढीली करवाने के लिए उसमें काफ़ी सारा आपको आराम हो जाती है। तो इसको हम काटते हैं। अब अब हमें ऐसे ही सिंपल निकाल लेना जिसे हम निकालते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से हम काटते हैं इसको।
अब ये हो गया। अब हमें कहाँ से काटना है, देखिए यहाँ से नहीं काटना है, हमें यहाँ से काटना है। तो इस तरीके से हम जो है राउंड इसमें बनाएंगे। यहाँ से कभी मत काटना क्योंकि फिर गड़बड़ हो जाएगा, फिर जो है इसमें दबाव ही नहीं बचेगा। ये कट गया। अब हमको क्या करना है, अब हम इधर से बैठ के नीचे से काटेंगे, ऊपर से मत काटना कभी भी, नीचे से काटना, तो इसकी आपको बिल्कुल बेहतरीन कटेगी। नीचे से काटने से क्या पल्ला आपका उरेप नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा दबाव यहाँ पर छोड़े दे रहे हैं, लेकिन दबाव छोड़ दे रहे हैं, हमें जोड़ना यहीं से है, इस चीज़ का ध्यान रखना। ये तो फाल एक्स्ट्रा है, मतलब हमने छोड़ दिया ऐसे ही। यहाँ पर कट गई pant, तो इसी तरीके से आपको काटना है। उठ के लगा लेते हैं हम यहाँ पे। और ये जो चीज़ होती है दोस्तों, इसके बारे में आपको शायद ही पता हो इस तरीके से नापने से, तो इसके ऊपर मैं कभी बताऊंगा वीडियो बना के, फिर आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको पैंट कटिंग करना है। और भी कुछ पूछना हमसे कमेंट में हमको कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।